नमस्कार दोस्तों, काफ़ी सारे लोग मेरे को पूछते हैं, भाई candle k niche stop loss kaise lagaye जाता है, इसके बारे में आप एक वीडियो बना के ज़रूर प्रोवाइड करें। हालाँकि दोस्तों ये एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है, बट जो भी स्टॉक मार्केट में नए हैं उनको ये समझ में नहीं आता है कि candle k niche stop loss kaise lagaye जाता है। वो बहुत सारे चैनलों पे देखते हैं और वो बोलते हैं आपने यहाँ पे बाई किया, इस candle k niche stop loss लगा लिया, आपने यहाँ पे बाई किया, इस candle k niche stop loss लगा लिया। तो ये उनको है वो समझ में नहीं आता कि candle k niche stop loss kaise lagate हैं। हालाँकि बहुत ही सिंपल चीज़ है कि candle k niche stop loss lagane का मतलब है कि candle के नीचे का जो भी प्राइस है उसको हम लोग stop loss मानेंगे, उसको हम लोग stop loss ऑर्डर में लगाएँगे दोस्तों। तो इसके बारे में काफ़ी सारे नए लोगों को अभी तक नहीं पता है दोस्तों। तो अगर आपको भी नहीं पता है दोस्तों तो इस वीडियो में मैं आपको एकदम सिंपल तरीके से बताने वाला हूं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, स्टॉक्स बाई एंड सेल करें तो आप लोग candle k niche stop loss kaise lagaye, एंड उसके बाद में हम देखेंगे अगर आप लोग option trading करते हैं तो option trading में आप लोग stop loss and stop loss है वो kaise lagaye। जैसे कि आप इंडेक्स में ट्रेड कर रहे हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी में, तो आप लोग option trading में आप लोग stop loss kaise lagaye, इंडेक्स को चार्ट को देख के लगाएँ या फिर आप लोग डायरेक्टली प्रीमियम में लगा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको स्टॉक्स में बताता हूं। फॉर एग्जांपल दोस्तों, मैंने यहाँ पे देखिए टाटा मोटर्स लिमिटेड का चार्ट ओपन कर रखा है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है। टाइम फ्रेम वैसे मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे टाइम, टाइम फ्रेम है वो कोई भी मैटर नहीं करेगा जब हम लोग कैंडल्स की बात कर रहे हैं। तो, तो फॉर एग्जाम्पल दोस्तों टाटा मोटर्स का शेयर है, ऊपर से यहाँ पे नीचे गिरा और ऊपर की तरफ जा रहा है, हम मान के चलते हैं। तो जैसे कि आपने इस लेवल पे आपने बाई किया, जैसे यहाँ से रिवर्स हुआ आपने यहाँ पे इस लेवल पे बाई किया, जैसे कि आपने बाई किया सात सौ दस रुपये की प्राइस पे। तो आपको समझना है दोस्तों, जो भी candle चलती है उसके सामने प्राइस आता है। जैसे कि यहाँ पे ये candle चल रही है तो इसके सामने प्राइस है कि कितने पे चल रही है, जैसे कि सात सौ चौदह रुपये के आसपास में चल रही है। तो जहाँ पे भी अगर यहाँ पे चल रही थी तो ये प्राइस आ रहा था कि सात सौ दस रुपये पे चल रही है। तो फॉर एग्जांपल आपने इस लेवल पे बाई कर लिया, सात सौ दस रुपये पे आपने बाई कर लिया, जितनी भी क्वांटिटी आपने बाई की है बाई कर ली है। उसके बाद में आपको बोला है कि आपको इस candle के, ये जो ग्रीन वाली candle है, इसी candle के नीचे आपको यहाँ पे stop loss रखने, रख लेना है और ऊपर में आपको टारगेट रख लेना है, जो भी आपका टारगेट है वो आपको टारगेट रख लेना है। तो इस candle के नीचे का मतलब है दोस्तों, इस candle के नीचे का जो भी प्राइस है, जैसे कि यहाँ पे आपने एंट्री ली, इस candle के नीचे का यहाँ पे जो भी प्राइस है, तो आप लोग देखिए अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हो, उसमें आप चार्ट ओपन कर रखे हो, तो आपको अपना फिंगर टच करना है। तो फिंगर टच करोगे तो आपके इसके सामने का प्राइस है वो आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पे नीचे सात सौ आठ रुपये प्राइस है। अगर आप लोग पीसी का यूज़ कर रहे हैं, लैपटॉप का यूज़ कर रहे हैं, तो आप लोग माउस को रखेंगे तो माउस से उसका प्राइस आ जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे रखता हूँ तो माउस से आप लोग प्राइस देख सकते हैं कि सात सौ सात आठ रुपये यहाँ पे प्राइस है।
तो आप लोग candle k niche का जो भी प्राइस है वो आपको अपने stop loss ऑर्डर में लगा लेना है। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, जैसे कि मैंने यहाँ पे देखिए एक होल्डिंग में शेयर बाई कर रखे हैं कुछ, तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। आपको अपने शेयर में जाके और आप लोग उसे सेल करेंगे यानी एग्जिट करेंगे, चाहे आप इंट्राडे में हैं चाहे आप लोग होल्डिंग्स में हैं, तो आप लोग कैसे लगाएंगे। तो आप लोग उसमें आने के बाद में आप लोग एसएल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये आपको मोबाइल एप्लीकेशन में भी देखने को मिल जाएंगी, जो भी आपको मैं चीज़ें बता रहा हूँ। एसएल पे आप लोग क्लिक करेंगे यानी stop loss लगा रहे हैं, तो पहले आपको प्राइस एंटर करना है, उस candle k niche का प्राइस कितना है वो आप लोग यहाँ पे एंटर कर देंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे एंटर करना है, प्राइस में आपको एंटर कर देना है, मैंने आपको बताया सात सौ आठ रुपये। उसके बाद में दोस्तों एक ट्रिगर प्राइस का भी ऑप्शन मिलता है, जो आप लोग देखेंगे पास में ट्रिगर प्राइस का, मोबाइल एप्लीकेशन में भी दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा। तो ट्रिगर प्राइस में आप लोग क्या करेंगे, या तो आप लोग प्राइस वाली सेम एंटर कर सकते हैं, जो भी आपका stop loss प्राइस है उसका आप सेम एंटर कर सकते हैं, या फिर आप लोग उससे एक ज़्यादा आप लोग यहाँ पे लगा सकते हैं, या फिर कुछ पॉइंट आप लोग ज़्यादा लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे सात सौ आठ लगाई है और मैं stop loss लगा रहा हूँ, बाइंग साइड आपने किया है, तो फिर आप लोग यहाँ पे सात सौ नौ लगा सकते हैं या फिर सात सौ आठ पॉइंट आप लोग कुछ लगा सकते हैं। इस तरीके से थोड़ा सा इंक्रीज करके, यानी जब भी प्राइस stop loss की तरफ में आए तो ये प्राइस आते ही मार्केट को पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पे एक ऑर्डर है, ट्रिगर एक्टिवेट हो जाना चाहिए। आप चाहो तो यहाँ पे सेम प्राइस भी आप लोग लगा सकते हो, बट मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बता रहा हूं दोस्तों। तो एक तरीका है दोस्तों कि आपको stop loss ऑर्डर में candle k niche का जो भी प्राइस है वो आपको प्राइस एंटर कर देना है। यही एक सिंपल तरीका है। अगर आप लोग स्टॉक मार्केट में नए हैं, आपको नहीं पता है कि candle k niche stop loss कैसे लगाते हैं, तो ये आप लोग सिंपल तरीके से, इसका मतलब है कि candle k niche का जो भी प्राइस है वो आपको stop loss ऑर्डर में लगा देना है। अब बात आती है दोस्तों option trading में आप लोग stop loss कैसे लगाएं। एक बार दोस्तों अगर आप लोग स्टॉक्स में आप लोग सेलिंग करते हैं तो सेलिंग में कैसे लगाएं। सेलिंग की साइड में सिंपल बात रहेगी दोस्तों, जैसे कि आपने यहाँ पे ये स्टॉक का नीचे आ रहा है, अगर आपने यहाँ पे इसको सेल किया है सात सौ बीस रुपये में आपने सेल किया है और आप लोग stop loss लगाना चाहते हैं, तो फिर आप लोग यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड में इस candle का ऊपर की साइड में लगाएंगे तो ये सात सौ चौबीस रुपये प्राइस है। तो आप लोग अपने stop loss ऑर्डर में जाइएगा, सात सौ चौबीस आप लोग stop loss में लगा दीजिएगा प्राइस में। उसके बाद में ट्रिगर प्राइस में क्या करेंगे, देखिए मार्केट ऊपर की साइड में जाएगा तो सात सौ तेईस पहले आएगा, यानी सात सौ चौबीस बाद में आएगा, तो उससे थोड़ा सा कम आप लोग ट्रिगर प्राइस में लगा दीजिएगा। तो ये एक सिंपल सा तरीका है दोस्तों stop loss लगाने का तरीका, यानी पहले आपका ट्रिगर एक्टिवेट होना चाहिए, उसके बाद में आपका प्राइस एक्टिवेट होना चाहिए, यानी stop loss प्राइस जाना चाहिए, ये आपको समझना है। अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों आप लोग option trading में stop loss कैसे लगाएं। काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि इंडेक्स के चार्ट को देख के stop loss लगाते हैं, कई प्रीमियम के चार्ट को देख के stop loss लगाते हैं। तो मैं आपको एक सिंपल सा मैं बता रहा हूं कि आप लोग किस तरीके को यूज कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों मैंने यहाँ पे बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर रखा है, फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम है। टाइम फ्रेम मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि टाइम फ्रेम हम लोग ऐसे ही नॉर्मली लगा के रखें, वैसे टाइम फ्रेम का कोई मतलब नहीं है जब हम लोग candle की बात कर रहे हैं।
तो जैसे कि हमने देखा दोस्तों कि यहाँ पे देखिए मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, ऊपर गया, नीचे आया, यहाँ से ऊपर जा रहा है, तो हम मान के चलते हैं कि यहाँ पे हम लोग बाई करेंगे, यानी 47,000 के आसपास में हम लोग यहाँ पे बाई करते हैं। बैंक निफ्टी में option trading में मार्केट ऊपर जा रहा है तो हम लोग यहाँ पे कॉल बाई करेंगे और हम लोग stop loss कहाँ मानेंगे। stop loss काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि इस candle के नीचे में, ये जो candle है इसके नीचे में आप लोग stop loss रख लीजिएगा। यानी हमने यहाँ पे बाई किया इस लेवल पे 47,000 के आसपास बाई किया और हम stop loss रखेंगे इस candle के नीचे में, यानी हम रखेंगे 46,900 पे। तो हम लोग stop loss कैसे लगाएंगे, तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ी चीज़ें हैं वो थोड़ी सी कठिन हो जाती है, तो आपको इसमें जितना आप लोग सिंपल रखोगे, मेरा मतलब है आप लोग अगर इस candle के नीचे stop loss रखोगे तो हो सकता है option trading में क्या होता है कि यहाँ पे आपने एंट्री ली, आप यहाँ पे stop loss मान के चलोगे तो यहाँ पे हो सकता है कि मार्केट काफ़ी देर तक साइडवेज होए, उसके बाद में आपका stop loss हिट करे तो यहाँ पे आपको पूरा नुकसान भी देखने को मिल सकता है। यानी आपको प्रीमियम डीके होने के बाद में आपको पूरा का पूरा नुकसान भी देखने को मिल सकता है। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों, काफ़ी सारे लोग तो देखते हैं कि यहाँ पे थीटा कितना है, डी के वाई है, वो थीटा वगैरह देखते रहते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप लोग ज़्यादा चीज़ों को कठिन मत रखिएगा, आप लोग सिंपल अपने माइंड में रखिएगा। देखिए आप लोग एंट्री एग्जिट है वो आप लोग चार्ट को देख के कर सकते हैं कि चार्ट में, इंडेक्स के चार्ट में मोमेंटम कहाँ पे है, बट आप लोग इसमें आप लोगों के लिए जो सिंपल रहेगा वो आप लोग प्रीमियम के चार्ट में आप लोग रख सकते हैं stop loss. तो आप लोग सिंपल रखिए, आपको फिक्स रखना है कि आपको प्रीमियम के चार्ट पे इतने पॉइंट का stop loss रखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्या करूंगा दोस्तों, एक बार मैं आपको प्रीमियम का चार्ट दिखाता हूँ। ऑप्शन चेन में ओपन करता हूँ बैंक निफ्टी में। जैसे कि मैं यहाँ पे 47,300 का कॉल ऑप्शन का चार्ट ओपन करता हूँ तो आप लोग देखेंगे दोस्तों मैंने यहाँ पे 47,300 बैंक निफ्टी में कॉल ऑप्शन का चार्ट ओपन किया है। जैसे कि अगर आपने यहाँ पे बाई किया, यानी आपने बाई किया दोस्तों 175 पे, इस लेवल पे आपने बाई किया कॉल ऑप्शन को, यानी यहाँ से ये ऊपर जा रहा है तो आपने यहाँ पे बाई किया, एग्जांपल के तौर पे 175 पे आपने बाई किया। और आप stop loss देखिए प्रीमियम के चार्ट पे आप लोग रख सकते हैं इसके नीचे में, यानी आप लोग डेढ़ सौ रुपये के आसपास में stop loss रख सकते हैं। तो प्रीमियम जितना भी अगर इंडेक्स में टाइम स्पेंड की टाइम स्पेंड करेगा तो भी प्रीमियम डीके होगा, तो भी आपका यहाँ पे नीचे की साइड में आएगा, तो भी आप लोग डेढ़ सौ पे बाहर हो जाओगे। अगर यहाँ पे इंडेक्स के चार्ट पे आप लोग देखोगे तो मार्केट साइडवेज होएगा तो आपका प्रीमियम है वो डीके होता रहेगा, यानी प्रीमियम आपका कम होता रहेगा। एक सौ पचहत्तर से आपका आ जाएगा सौ रुपये आ जाएगा, तो भी इंडेक्स में क्या होगा, आपका जो भी stop loss है वो इंडेक्स में हिट नहीं हो रहा है, क्योंकि उस candle के नीचे ही नहीं आया है, तो आप लोग वहाँ पे इंडेक्स में stop loss कैसे देख रहे हो। तो इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ, इंडेक्स का अगर आप लोग चार्ट देख रहे हो, option trading कर रहे हो, तो आप लोग फिक्स रखिएगा। खासतौर से ऑप्शन बाइंग की बात कर रहा हूँ, आप लोग फिक्स रखिए दोस्तों कि मार्केट अगर आप लोग option trading कर रहे हैं तो आप लोग फिक्स रखें कि आपको प्रीमियम के चार्ट में आपको देखना है कि फिक्स मेरे को 10 पॉइंट का लॉस लेना है, 20 पॉइंट का लेना है, 30 पॉइंट का लेना है। इस तरीके से आप लोग सिंपल तरीका रखोगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। हालांकि आप लोग बहुत सारी चीज़ें देखोगे तो आपके लिए वो थोड़ा सा कठिन रहने वाला है। तो आप लोग option trading में प्रीमियम के चार्ट के ऊपर आप लोग देख सकते हो, प्रीमियम के चार्ट में आप लोग बाई कर रहे हो, उसके आप लोग नीचे आप लोग जहां भी stop loss लगा रहे हो candle के नीचे, उस प्राइस को आप लोग अपने ऑर्डर में लगा लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने बाई किया 175 पे, यहाँ पे बाई किया, इस candle k niche stop loss रखना चाहता हूँ, तो जैसे कि यहाँ पे इस candle के नीचे में तो मैं अपना 120 30 जो भी यहाँ पे प्राइस रहेगा इस candle के सामने वो अपने stop loss order में लगा लूँगा। तो ये एक सिंपल तरीका आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों option trading हो चाहे आप लोग stock buy stocks buy and sell कर रहे हैं, सिंपल सा तरीका आप लोग अगर स्टॉक मार्केट में नए हैं तो आप लोग stop loss के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।